Hello student, myself Shailesh Kumar Maurya, और आज से हम लोग अपने group 17 एलिमेंट्स के डिस्कशन को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके पहले हमने group 18 एलिमेंट्स का डिस्कशन कंप्लीट कर लिया था, तो अब group 17 को हम बिगिन कर रहे हैं। सबसे पहले ये जो गिवन पैराग्राफ यहाँ पे लिखा हुआ है, इसकी हम अच्छे से मीनिंग देखेंगे, उसके बाद वापस इस पर रिटर्न होके इसमें से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हाईलाइट अप करेंगे, जैसा कि हम अपने प्रीवियस वीडियोस में कर रहे थे। तो आइए बिना किसी देरी के वीडियो को देखिए। हमारा जो डिस्कशन है वो है आपका group 17 के बारे में, ठीक है। सबसे पहले हमको यही पता होना चाहिए कि इस group 17 में एलिमेंट्स कौन-कौन से आते हैं। मुझे पता है आप लोग को पता होगा, लेकिन लिख लेते हैं इसको एक बार। फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर आता है आपका ब्रोमीन, देन आयोडीन और लास्टली आता है आपके पास में एस्टेटाइन, ठीक है। नाम भी लिख लेते हैं। एफ किसको रिप्रेजेंट करता है आपका, F represent for fluorine, C L किसको रिप्रेजेंट कर रहा है आपके पास में, क्लोरीन, ठीक है। बी आर किसको रिप्रेजेंट करता है, bromine, I stands for iodine, और ए टी इसको किसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम बोलते हैं एस्टेटाइन, ठीक है। ये आपका हो गया group 17 एलिमेंट्स की लिस्टिंग। अब इसमें से क्या-क्या इंपॉर्टेंट बात है, जैसे हम ग्रुप 1 को अल्कली मेटल्स कहते हैं, ठीक उसी तरह से group 17 का जो नाम है हमारे पास में वो क्या है हमारे पास में, हेलोजन्स कहते हैं इसको। इसको हम क्या कहते हैं आपका, हेलोजन्स कहते हैं। हेलोजन्स का मतलब क्या होता है, अगर मैं बोलूँ इसका पर्टिकुलर मीनिंग क्या होता है हेलोजन्स का, तो इसका मीनिंग होता है आपका सॉल्ट प्रोड्यूसर। ऐसा क्यों कहते हैं, ये जब हम केमिकल रिएक्शंस देखेंगे ना तो आप इसको और अच्छे समझेंगे कि सॉल्ट प्रोड्यूसर क्या कहते हैं। फिलहाल आप ध्यान रख सकते हो group 17 एलिमेंट्स की लिस्टिंग क्या-क्या हो गई, इसका कॉमन नेम क्या हो गया, हेलोजन्स, जिसका मतलब क्या होता है सॉल्ट प्रोड्यूसर। इसके बाद और कौन-कौन सी चीज़ें हैं, देखिए हमें पता है अगर ये एक पीरियोडिक टेबल हम अज्यूम करें तो इस साइड में हमारे कैसे एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, इस तरफ हमारे मेटालिक एलिमेंट्स आपके प्रेजेंट होते हैं। वहीं दूसरी तरफ इस साइड में कौन से किस तरह के एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं नॉन मेटालिक एलिमेंट्स। तो ये जस्ट नोबल गैस है पहले वाली फैमिली है, यानी group 17 एलिमेंट्स किस कैटेगरी में फॉल होते हैं, तो group 17 एलिमेंट्स जो हैं these are non metallic in nature, ठीक है। ये चीज़ें आपको देखनी चाहिए। एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ से निकल के आती है कि इसमें जो डेविएशन इन प्रॉपर्टीज़ जो होता है, डेविएशन इन प्रॉपर्टी, among group 17, among group 17, ये क्या होता है, काफ़ी मिनिमम होता है, यानी आप कह सकते हो तो ना के बराबर होता है। जैसे हम अगर कोई भी प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं, आप देखोगे इसमें अभी हम रीड करेंगे टेबल से, बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट हो गया या कोई भी प्रॉपर्टी हो गई, डेंसिटी हो गई, तो बहुत ही शार्प ग्रेडेशन आपको देखने को मिलेगा, यानी उसमें ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता है। जो नॉर्मल ट्रेंड होती है ना चीज़ों की, नॉर्मल ट्रेंड से क्या मतलब है, जैसे अगर मैं बोलूँ कि atomic radius down the group जाओगे तो बढ़ेगी ही, ionization energy down the group जाओगे तो वो घटेगी ही। जैसे ये आयोनाइजेशन एनर्जी हो गई तो इसको डिक्रीज ही होना है, <coughs> एटॉमिक रेडियस है तो उसको इंक्रीज ही होना है, सॉरी। तो इस तरह की जो नॉर्मल ट्रेंड्स होते हैं वो इस ग्रुप में स्ट्रिक्टली फॉलोज हो जाते हैं, तो ज़्यादा इसमें आपको डेविएशन देखने को नहीं मिलता है। और इसमें क्या खास बात है, इसमें एक लास्ट पॉइंट और हमें निकल के आता है कि जितने भी गिवन एलिमेंट है उसमें एस्टेटाइन और एक और एलिमेंट हमारे पास टेनिसिन, जो अभी आपका रिसेंटली डिस्कवर्ड हुआ है, ये दोनों जो एलिमेंट हैं ये आपके क्या हैं, आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के अंदर में फॉल होते हैं, ठीक है। तो ये दोनों कैसे हैं आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं। तो ये है आपका इंट्रोडक्टरी पार्ट। अब चलते हैं वापस से अपने NCERT के ऊपर और वहाँ से देखते हैं कौन-कौन से हाईलाइटेड पॉइंट्स हम इसमें देखते हैं। यहाँ से हम लोग रीड करते हैं इस चीज़ों को, कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं। तो देखो फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन, एस्टेनिन और एक लास्ट एलिमेंट है टेनेसिन, वो रिसेंटली डिस्कवर्ड एलिमेंट्स है। ये किसको फॉर्म करते हैं, group 17 को फॉर्म करते हैं। नाम क्या है इनका, हेलोजन्स नाम है। मतलब क्या होता है हेलोजन्स का, देखो सॉल्ट प्रोड्यूसर होता है। किस तरह का नेचर है इन एलिमेंट्स का, तो यहाँ से आप हाईलाइट कर सकते हो, नॉन मेटालिक एलिमेंट्स है। और यहाँ पे देखो ग्रेट सिमिलरिटी अमॉन्ग देमसेल्फ, यानी उसकी प्रॉपर्टीज़ में ज़्यादा डेविएशन नहीं आता है, जिसको आप कह सकते हो regular gradation in the properties आपको देखने को मिलेगी, आइदर वो फिजिकल हो या केमिकल हो। कौन कौन से इसमें आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं, तो astatine and tennessine are the radioactive elements. तो ये आपका पूरा का पूरा मीनिंग हुआ फ्रॉम द फर्स्ट पैराग्राफ। अब चलते हैं हम सेकेंड पैरा के ऊपर। देखिए यहाँ पे हम इसको देखते हैं, ये है हमारे पास सेकेंड पैराग्राफ जो हमसे डील करता है ऑकरेंस, यानी ये एलिमेंट्स किस तरह से पाए जाते हैं। देखो इस गिवन पैराग्राफ से आपको चीज़ों को इस तरह से नहीं याद करना है कि फ्लोरीन कहाँ पाया जाता है, क्लोरीन कहाँ पाया जाता है, इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। मैं आपको बताता हूँ, जैसे देखो यहाँ पे लिखा गया फ्लोरस्पार, ठीक, तो इसका फॉर्मूला क्या हो गया सी ए एफ टू। फिर क्या लिखा गया cryolite N A three A L F six, fluoro apatite. तो ये उसका गिवन फॉर्मूला है। तो ये जो फॉर्मूला है आपको ये डायरेक्टली यहाँ पे याद होने चाहिए, क्योंकि ये फॉर्मूला डायरेक्टली एग्जाम में मैच द फॉलोइंग टाइप में आपसे JEE में भी पूछ लेता है। जैसे और देखिए आप यहाँ पे कार्नालाइट, तो उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा K C L M G C L two dot six H two. तो ये वाली जो चीज़ें हैं ना, ये आपको थोड़ा सा ध्यान में होना चाहिए। एक और चीज़ आप यहाँ से देख सकते हो कि जो टेनिसिन है वो कैसा है, सिंथेटिक रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है।
बाकी इसके अलावा इसमें और कोई ऐसा कोई खास रखने वाली बात ध्यान में ज़रूरी नहीं है। ये जो फॉर मैंने जो फार्मूला हाईलाइट किया बस इसको याद कर लो। बाकी जैसे आप यहाँ पे चीज़ें पढ़ रहे हो, जैसे मैं एक दो चीज़ें आपको हाईलाइट करता हूँ, जैसे इस तरह की चीज़ें आप समझा करो खुद से भी कि मेरे को इस तरह की चीज़ें काम की नहीं है। जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखो, sodium, potassium, magnesium, calcium, but is mainly sodium chloride solution 2.5% by mass. तो इस तरह का जो डेटा है वो हमसे एग्जाम में कभी पूछता तो नहीं है। तो इस तरह की जो भी चीज़ें होती हैं इसको आप, आप खुद से भी एलिमिनेट कर सकते हो कि इस तरह की चीज़ें मेरे से नहीं पूछी जाएंगी। डायरेक्टली ये जो फार्मूला है वो मेरे को ध्यान में रखना है और आगे बढ़ जाना है, इससे आपका भी टाइम यहाँ पे सेव होगा, ठीक है। ओके, तो अब हम चलते हैं इस टेबल वाली प्रॉपर्टीज़ के ऊपर। यहाँ पे ये टेबल आपका दे रखा है जिसमें कई सारी प्रॉपर्टीज़ आपकी लिस्ट अप कर रखी हैं। देखिए अभी हमने थोड़ी देर पहले आपका पढ़ा था कि जो भी आपकी हेलोजन्स होते हैं उनमें रेगुलर ग्रेडेशन होता है आपका फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ में। जैसे अगर मैं बोलूँ आपको कोवेलेंट रेडियस को आप ध्यान से देखिए तो आपको पता है डाउन द ग्रुप क्या होता है, वो आपका बढ़ता चला जाता है। देखो पहले 64 था, फिर 99, फिर 114, फिर 133, यानी लगातार बढ़ रहा है। कोई इसमें क्या आपको एनोमली देखने को मिल रही है? नहीं, इसका मतलब ये मेरे किसी काम की प्रॉपर्टी नहीं है। आयोनाइजेशन एंथैल्पी, देखिए आपको पता है डाउन द ग्रुप कम होनी चाहिए, पहले 1680, फिर 1256, फिर 1142, फिर 1008, तो इस तरह से ये भी आपका डिक्रीज हो रहा है, तो ये भी मेरे किसी काम का नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ इस पूरे टेबल से दो ही ऐसी चीज़ें हैं जो हमसे क्वेश्चन में पूछी जाती हैं। पहला होता है आपका इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, ये वाला जो डेटा है ना ये आपका खूब पूछा जाता है। दूसरा होता है इसी से रिलेटेड जो है बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी का डेटा, ठीक है। इन दोनों को हम एक एक करके समझते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस पूरे टेबल से इन्हीं दोनों पॉइंट से ही आपके क्वेश्चन आते हैं। तो पहले हम समझते हैं बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी के ऊपर, फिर आएंगे हम इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के ऊपर, ठीक है। तो देखिएगा ध्यान से, हमें पता है जैसे अगर ये मान लीजिए आपका पीरियोडिक टेबल है, ठीक, तो अगर आप डाउन द ग्रुप बढ़ते हो यानी आप इस डायरेक्शन में बढ़ते हो तो होता क्या है सर, आपका रेडियस क्या करता है, इंक्रीज कर जाता है। और अगर रेडियस इंक्रीज कर जाएगा तो बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ होती है, बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ होती है, ये एस लिखा हुआ है, स्ट्रेंथ जो होती है वो क्या हो जाती है आपकी, कम हो जाती है। रेडियस बड़ा होता है तो बॉन्ड इजीली टूट सकता है। तो इसीलिए क्या होता है, इससे क्या बात पता चलती है मेरे को कि बॉन्ड डिसोसिएशन जो एनर्जी होती है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, ये क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो अगर यहाँ पे टॉप मोस्ट में फ्लोरीन है और लास्ट में मैं यहाँ पे आयोडीन मान लेता हूँ, तो अगर मैं बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की बात करता हूँ तो मेरा जो एक्सपेक्टेड ट्रेंड होना चाहिए था, यानी जो मेरा एक्सपेक्टेड आंसर होना चाहिए था वो कुछ होना चाहिए था। सबसे ज़्यादा मेरे को फ्लोरीन को तोड़ने में एनर्जी लगनी चाहिए थी, फिर क्लोरीन को, फिर ब्रोमीन को, फिर आयोडीन को। ये मेरा आंसर यहाँ पे होना चाहिए था, लेकिन ये सीक्वेंस हमको देखने को नहीं मिलता है। हमको क्या दिखता है, एक्चुअल आंसर क्या दिखता है, एक्चुअल हमें जो एक्चुअल आंसर दिखता है वो होता है सबसे ज़्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होती है क्लोरीन की, फिर होती है मेरे पास ब्रोमीन की, फिर होती है फ्लोरीन की, and then comes the iodine. ये मेरा आंसर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि इस तरह का डेविएशन हमको देखने को क्यों मिला, ये डेविएशन ऐसा क्या हो गया कि ये डेविएशन हमको देखने को मिला, उसी को हम यहाँ पे समझते हैं। देखिएगा बहुत ही इंटरेस्टिंग आंसर है, और ये वाला जो है ना बॉन्ड डिसोसिएशन डेटा, इसको एकदम याद कर लीजिएगा, एकदम स्टार करके, बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं इससे, ठीक है। देखिएगा अगर मैं बोलता हूँ आप फ्लोरीन की स्ट्रक्चर बनाइए, तो फ्लोरीन का मॉलिक्यूल आप कुछ इस तरह से बनाएंगे और तीन तीन लोन पेयर हैं दोनों के ऊपर, तो इस तरह से मैंने फ्लोरीन्स के लोन पेयर भी आपको शो कर दिए। नीचे ही आप क्लोरीन का भी स्ट्रक्चर बनाइए, ठीक है, यहाँ पे आप क्लोरीन का स्ट्रक्चर बनाइए। ऑब्वियस ही बात है, दो क्लोरीन एटम फ्लोरीन से तो थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस पे होंगे, क्योंकि डाउन द ग्रुप हम जाते हैं तो डिस्टेंस क्या हो जाती है यहाँ पे बढ़ जाती है। ये हो गया दोनों मॉलिक्यूल्स का स्ट्रक्चर, ठीक, ऊपर बना हुआ है फ्लोरीन, नीचे बना दिया मैंने क्लोरीन। अब यहाँ पे समझने की कोशिश करना। अब देखो यहाँ पे ये जो बॉन्ड है ये है क्या आपकी बॉन्ड डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो ये बॉन्ड डिस्टेंस है काफ़ी ज़्यादा कम। जब बॉन्ड डिस्टेंस है कम तो ये जो लोन पेयर यहाँ पे प्रेजेंट है, ये जो लोन पेयर है ये होंगे काफ़ी ज़्यादा क्लोज। अगर बॉन्ड डिस्टेंस है कम तो लोन पेयर हो जाएंगे क्लोज, अगर हो जाएंगे ये क्लोज तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन जो हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन जो होगा वो क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये जो लोन पेयर का रिपल्शन इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि ये चाहेंगे कि ये दो जो फ्लोरीन फ्लोरीन का जो बॉन्ड है ये तुरंत टूट जाए, ताकि हम दोनों एक दूसरे से दूर चले जाए और हमारे बीच का जो रिपल्शन है वो क्या हो जाए, काफ़ी ज़्यादा कम हो जाए। बात को समझिएगा। लेकिन सेम अगर आप क्लोरीन में देखोगे तो है लोन पेयर यहाँ भी और ये लोन पेयर यहाँ भी, लेकिन ऑलरेडी जब ये बॉन्ड की डिस्टेंस ज़्यादा है, यहाँ पे क्या है, ये जो आप कह सकते हो बॉन्ड की जो डिस्टेंस है ये ऑलरेडी क्या है, काफ़ी ज़्यादा है, जिसके वजह से ये जो है रिपल्शन वो क्या है, ऑलरेडी काफ़ी कम है। तो वो रिपल्शन वाला जो फोर्स है ना वो इस बॉन्ड को टूटने में उतना सपोर्ट नहीं कर पाता, लेकिन फ्लोरीन के केस में वो रिपल्शन है बहुत ज़्यादा, इस वजह से क्या हो जाता है वो सपोर्ट करता है और बॉन्ड हमारा क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। यही वो कारण है जिसके वजह से सबसे ज़्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्लोरीन की होती है, फिर ब्रोमीन की, then fluorine, then comes the iodine, ठीक है। तो ये काम है, इसको चाहो तो आप एक स्क्रीनशॉट ले लो।
ठीक, चलिए तो ये हो गया आपका यहाँ पे रीज़न कि मैंने आपको समझाया कि ऐसा क्यों होता है। तो अभी हमने देखा कि आपका क्या रीज़न था कि क्लोरीन की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की अगर हम बात कर रहे थे वो ज़्यादा थी इन कंपैरिजन टू फ्लोरीन। ये अभी हमने अच्छे से समझ लिया। यही सेम काम आपका, यही सेम रीज़न अप्लाई होता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के लिए भी। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के लिए भी आप इसको सिमिलर रीजन से समझा सकते हो। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो फ्लोरीन जो है उसका साइज़ है काफ़ी छोटा, जिसके ऊपर ऑलरेडी आपके इस तरह से लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन इस तरह से प्रेजेंट है। ठीक है, सेवन इलेक्ट्रॉन सराउंड किए हुए हैं। यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन को और इसके पास आना है और इसके ऑक्टेट को कंप्लीट करना है। सिमिलर काम है क्लोरीन का भी। क्लोरीन का साइज है काफ़ी ज़्यादा बड़ा इसके कंपैरिजन में फ्लोरीन के, और उसी तरह से सात इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भी इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है। एक इलेक्ट्रॉन को और आना है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट करना है। अब इसका साइज़ है छोटा, ये है छोटा साइज़, और सेम इसी क्लोरीन का साइज़ है काफ़ी ज़्यादा बड़ा। तो जो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन आता है उसको काफ़ी अंदर तक आना पड़ता है, जिसके वजह से क्या होता है, ये सब जो इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी यहाँ पे लोन पेयर के फॉर्मेट प्रेजेंट है, ये क्या करते हैं, इसको काफ़ी ज़्यादा रिपल्शन दे देते हैं, जिसकी वजह से इस इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो इस वजह से ऑल्दो फ्लोरीन अट्रैक्ट तो करता है, यानी इस तरफ से वो क्या कर रहा है, फ्लोरीन को अगर मैं बोलूँ तो फ्लोरीन अट्रैक्ट तो करना चाह रहा है, लेकिन दूसरे तरफ जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो क्या कर रहे हैं, उसको काफ़ी ज़्यादा रिपल्शन भी दे दे रहे हैं, जिसकी वजह से ओवरऑल जो अट्रैक्शन का इफेक्ट है ना वो उतना इफेक्टिव नहीं हो पाता है। लेकिन क्लोरीन के केस में इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये उसको अट्रैक्ट तो कर रहा है, लेकिन रिपल्शन क्या है काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, क्योंकि बड़ा स्पेस है, दूर दूर इलेक्ट्रॉन है, तो रिपल्शन हो जाता है कम और अट्रैक्शन हो जाता है काफ़ी ज़्यादा अच्छा। इसी वजह से इसकी जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो क्या हो जाती है, आपकी फ्लोरीन से सरपास कर जाती है। इसी वजह से इसमें जो हमें डेटा देखने को मिलता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का, वो होता है सबसे ज़्यादा क्लोरीन, फिर आता है fluorine, then bromine, then iodine. अब फ्लोरीन और ब्रोमीन में क्यों नहीं कंपेयर करते, क्योंकि ब्रोमीन का साइज तो है काफ़ी ज़्यादा बड़ा और फ्लोरीन का साइज है काफ़ी ज़्यादा कम। तो ब्रोमीन का ये अगर एटम है और ये फ्लोरीन का एटम है तो ये तो उतना अच्छा अट्रैक्ट ही नहीं कर पाता इन इलेक्ट्रॉन को, इसीलिए इन दोनों में कोई कंपेरिजन नहीं होता है। कंपेरिजन होता है तो ओनली क्लोरीन और फ्लोरीन के अंदर ही कंपेरिजन करते हैं। ये आपका सिंपल सा रीज़न है, अट्रैक्शन वाला और रिपल्शन वाला प्रिंसिपल यहाँ पे काम करता है। होप करते हैं आपको ये वाला पॉइंट भी क्लियर। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा टेबल हो गया जिससे हमने समझ लिया कि किस किस तरह से कौन-कौन सी चीज़ें हमारे यहाँ पे पूरी तरह से काम कर रही हैं। ठीक, चलिए, तो मैंने ये जो ग्रीन में हाईलाइट किया है यही वाले पॉइंट आपके क्या होते हैं, काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसी को आप प्रिपेयर करना। बाकी चीज़ें रेगुलर ग्रेडेशन होती हैं, जैसे डेंसिटी है तो आप देख सकते हो रेगुलरली वो इंक्रीज कर रही है, तो वो एज सच कोई इंपॉर्टेंट नहीं बनता। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी और बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी से ही क्वेश्चन हमारा पूछा।
ओके, तो आइए अब इन नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ को हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखिए हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखी ली, आपको पता है एक ही इलेक्ट्रॉन शॉर्ट होते हैं ऑक्टेट कंप्लीट होने से, इसीलिए इनकी जो आउटर मोस्ट शेल में कॉन्फ़िगरेशन होती है वो क्या होती है, N S two N P five होती है। एटॉमिक आयनिक रेडियाई हमने देख ही लिया, डाउन द ग्रुप क्या होता है, इंक्रीज करती है। आयोनाइजेशन एंथैल्पी का भी ट्रेंड डिस्कस कर लिया और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का भी बातें हमने यहाँ पे कर लिया। जो एक छोटी सी एनोमली थी उसको भी हमने यहाँ पे आपका कवर अप कर लिया था। देख लेते हैं इसमें से भी एक जो छोटे से पॉइंट है उसको हाईलाइट कर देते हैं, अगर वो फ्लोरीन वाली बात इसमें लिखी होगी। देखो यहाँ पे वाला पॉइंट है, as a result there are strong inter electronic repulsion in the relatively small two p orbitals of fluorine and thus the incoming electron does not experience much attraction. यही वाला जो कारण था वो अप्लाई हो जाता है कि, अ, फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कम क्यों जाती है इन कंपैरिजन टू क्लोरीन। ठीक है, अब आइए चलते हैं नेक्स्ट। लास्टली यहाँ पे हम बात करते हैं आपका इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के ऊपर। तो आपको पता है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी जो होती है पूरे के पूरे पीरियोडिक टेबल में वो किसकी ज़्यादा होती है, फ्लोरीन की ज़्यादा होती है। और अगर हम हैलोजन्स में ट्रेंड की बात करें तो आपको पता ही है सबसे ज़्यादा फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन। तो ये अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि फ्लोरीन ऑल्दो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है लेकिन फिर भी उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्लोरीन से कम है, क्यों एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करें इस बात को। तो आप इसको इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन, जो रिपल्शन वाला मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया उसके बेसिस पे चाहो तो आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ तक हमने इसको पूरा कवर कर लिया, आ, पूरा यहाँ तक। तो अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर हम इसके आगे प्रोसीड करेंगे। यह एक इंट्रोडक्टरी वीडियो था, अगले वीडियो से इस टॉपिक की लेंथ को भी हम इंक्रीज कर देंगे। तो होप करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर लेना, क्योंकि ऐसी ही यूज़फुल वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं।